जैसा कि हम सब जानते हैं कि 22 जनवरी को Ayodhya में राम मंदिर का प्राण प्रतिष्ठान है और ऐसे में कई दिग्गज क्रिकेटर्स को भी न्योता दिया गया है, जिनमें से एक है Virat Kohli. अब खबर ये मिल रही है कि Virat Kohli 22 जनवरी को Ayodhya में इस कार्यक्रम में शामिल होने के लिए जा सकते हैं, क्योंकि Virat Kohli ने छुट्टी मांगी है 22 तारीख की और उनकी छुट्टी पर साइन हो चुके हैं। जी हाँ, विश्वसनीय सूत्रों के हवाले से यही खबर आ रही है कि 22 तारीख को BCCI की तरफ से उन्हें छुट्टी मिल गई है। दरअसल अफगानिस्तान के खिलाफ जो टी ट्वेंटी की सीरीज़ थी वो खत्म हो गई है और 20 तारीख से अब हैदराबाद में प्रैक्टिस सेशन होगा और ये प्रैक्टिस सेशन जो है वो चार दिन तक चलेगा, यानी कि 20, 21, 22 और 23। उसके बाद 24 तारीख को पूरी टीम जो है रेस्ट करेगी और उसके बाद 25 तारीख से इंग्लैंड के खिलाफ जो टेस्ट सीरीज़ है चार मैचेस की वो शुरू हो जाएगी। हम आपको बता दें कि इक्कीस तारीख को इंग्लैंड की टीम भी जो है वो हैदराबाद पहुंच जाएगी प्रैक्टिस के लिए, लेकिन बाईस तारीख को Virat Kohli इस प्रैक्टिस सेशन का हिस्सा नहीं होंगे क्योंकि उन्होंने छुट्टी मांगी है। अब कहा यही जा रहा है कि बाईस तारीख को हो सकता है कि Virat Kohli सीधे Ayodhya जाएं और उसके बाद तेईस तारीख को वो दोबारा टीम इंडिया के साथ मिल जाएंगे, यानी कि 22 तारीख को Virat Kohli Ayodhya में ram lala के दर्शन करने जा सकते हैं और आ, आ, उनके साथ उनकी धर्मपत्नी अनुष्का भी वहां पर मौजूद हो सकती हैं। फिलहाल खबर यही मिल रही है कि वो वहां पर पहुंचेंगे। इसके अलावा हम आपको बता दें कि वेंकटेश्वर प्रसाद, उनको भी न्योता आया है, सचिन तेंदुलकर को भी आ, राम मंदिर प्रतिष्ठान के लिए न्योता आया है। ऐसे कई दिग्गज प्लेयर्स हैं जिनको फिलहाल इन्विटेशन जो हैं वो जा चुके हैं। तो अभी लेकिन किसी का भी तय नहीं है कि कौन कौन Ayodhya बाईस तारीख को पहुंचेगा, लेकिन खबर यही मिल रही है कि बाईस तारीख की छुट्टी Virat Kohli ने प्रैक्टिस सेशन से सिर्फ Ayodhya जाने के लिए ली है। तो कमेंट सेक्शन में आप भी जरूर लिखिएगा, क्या आप चाहते हैं कि ये तमाम क्रिकेटर्स Ayodhya पहुंचे?